हाय फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel R A trick में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि Instagram स्टोरी म्यूजिक के साथ सेव कैसे करें Instagram story save with music. दोस्तों आज मैं आपको सबसे आसान और सबसे मैं नया तरीका से बताने वाला हूं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा और अगर आपने अभी तक अपने भाई का चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों Instagram स्टोरी म्यूजिक के साथ फ़ोन के गैलरी में सेव करने के लिए सबसे पहले आपको Instagram ओपन करना है। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पर Instagram ओपन कर चुका हूँ एंड Instagram ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें स्टोरी का ऑप्शन मिलेगा, देख सकते हैं। तो अब दोस्तों यहाँ पर मैं एक स्टोरी लगाता हूँ एंड फिर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप करके बताने वाला हूँ कि Instagram स्टोरी म्यूजिक के साथ फ़ोन की गैलरी में कैसे सेव करते हैं। मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूं। तो सबसे पहले दोस्तों यहां पर मैं इस स्टोरी को डिलीट कर देता हूं। देख सकते हैं दोस्तों यहां पर मैं इस स्टोरी को डिलीट कर दिया हूं एंड यहां पर मैं एक स्टोरी लगा लेता हूं ताकि मैं आपको अच्छी तरीके से बता पाऊँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैं एक फ़ोटो ले चुका हूँ एंड फ़ोटो लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर मैं एक सॉन्ग लगा लेता हूँ ताकि मैं आपको सॉन्ग के साथ यानी कि म्यूजिक के साथ मैं आपको सेव करके अपने फ़ोन की गैलरी में दिखाने वाला हूं। तो यहाँ पर मैं एक सॉन्ग ले लेता हूँ। यहाँ पर मैं म्यूजिक पर क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पर दोस्तों मैं एक सॉन्ग ले लेता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों। एंड सॉन्ग लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर मैं डन पर क्लिक करता हूँ। डन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं इस तरीके से इसे फिक्स कर देता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर मैं इसे फिक्स कर दिया हूँ एंड यहाँ पर दोस्तों मैं शेयर कर देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कि मैं यहाँ पर स्टोरी को शेयर कर दिया हूँ अपने Instagram पर। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर अपलोडिंग होना स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि यह स्टोरी मेरे Instagram में लग चुका है। अब यहाँ पर इस स्टोरी को मैं अपने फ़ोन की गैलरी में सेव करके दिखाने वाला हूँ, वो भी फ्रेंड्स म्यूजिक के साथ। तो इसके लिए दोस्तों क्या करना है, यहाँ पर हमें स्टोरी पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर मैं स्टोरी पर क्लिक किया हूँ एंड स्टोरी पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर हमें थ्री डॉट मिलेगा। तो अब दोस्तों यहाँ पर हमें इस थ्री डॉट पर क्लिक करना है। डॉट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर हमें कॉपी लिंक मिलेगा, देख सकते हैं। तो अब यहाँ पर हमें इस कॉपी लिंक पर क्लिक करना है। कॉपी लिंक पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं लिंक कॉपी हो चुका है। अब दोस्तों क्या करना है, यहाँ से हमें बैक करना है। बैक करने के बाद दोस्तों अपने फ़ोन में कोई भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पर मैं क्रोम ब्राउज़र को ओपन करता हूँ एंड क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर सर्च बार पर क्लिक करना है। सर्च बार पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें टाइप कर देना है स्टोरी सेवर। ओके दोस्तों, इस तरीके से यहाँ पर हमें टाइप कर देना है। इस तरीके से दोस्तों आपको यहाँ पर टाइप कर देना है स्टोरी सेवर Instagram एंड यहाँ पर सर्च करना है। सर्च करते ही दोस्तों यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर हमें काफ़ी सारा यहाँ पर वेबसाइट आएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमें फर्स्ट वाली वेबसाइट को ओपन कर लेना है। देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों आप कोई भी वेबसाइट को ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सभी वेबसाइट एक ही तरीके से काम करता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर मैं कोई भी वेबसाइट का एडवर्टाइज़र नहीं करता हूँ, यानी कि प्रमोशन नहीं करता हूँ। मैं आपको नॉलेजेबल के लिए यहाँ पर मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पर मैं फर्स्ट वाली वेबसाइट को ओपन करता हूँ एंड फर्स्ट वाली वेबसाइट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर हमें कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। तो अब यहाँ पर हमें स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। तो अब दोस्तों यहाँ पर हमें पेस्ट यूआरएल Instagram देखने को मिलेगा। तो अब यहाँ पर हमें इस पर क्लिक करना है, पेस्ट यूआरएल। इस पर क्लिक करके यहाँ पर हमें लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पर हमें पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें डाउनलोड पर क्लिक करना है। देख सकते हैं डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। तो अब यहाँ पर हमें स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर हमें डाउनलोड वीडियो देख सकते हैं। तो इस पर हमें क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से इसे हमें कट करना है। कट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कि मेरा स्टोरी सेव हो चुका है मेरे फ़ोन की गैलरी में। यहाँ पर देख सकते हैं नोटिफिकेशन आ चुका है। तो अब यहाँ से मैं बैक करता हूँ एंड यहाँ पर मैं गैलरी ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। गैलरी ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं रिसेंट, यहाँ पर देख सकते हैं। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा स्टोरी सेव हो चुका है, वो भी फ्रेंड्स गैलरी में म्यूजिक के साथ। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों मैं इसे साउंड यहाँ पर कम कर दिया हूँ, इसीलिए आपको यहाँ पर सॉन्ग सुनाई नहीं दे रहा है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप Instagram स्टोरी को म्यूजिक के साथ अपने फ़ोन की गैलरी में सेव कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि यह छोटी सी जानकारी अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट जरूर कीजिए और अगर आपने अभी तक R A trick channel को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नई वीडियो में नए ट्रिक के साथ। जब तक के लिए बाय।